हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे KG class की वर्कशीट नंबर है 92, जो कि 18 अक्टूबर 2021 की वर्कशीट है। बच्चों सबसे पहले तो आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे, ठीक है। चलिए इस वर्कशीट को अब हम शुरू करते हैं। नमस्ते बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो चलिए देखिए, पहला प्रश्न है कि आज हम आपके लिए कुछ चित्र लेकर आए हैं। आइए इन्हें पहचान कर इनका नाम बोलकर देखें। जैसे पहला है मोर, दूसरा माचिस, तीसरा मच्छर, उसके बाद है माला, फिर है महल, उसके बाद है मैना, उसके बाद मटर और उसके बाद मकड़ी। ठीक है, तो आप सभी इन चीज़ों को तो पहचानते ही होंगे, तो आपको एक बार फिर से इनके नाम को अच्छे से दोहरा लेना है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। आइए मिलकर यह गीत गाएं। मन में आया पहन के माला, हम सब मेले में, मीठी मलाई मिर्ची पकौड़ी खाऊं हम मेले में। तो आपने ये गीत अच्छे से गा लिया। आगे देखते हैं। अच्छा बताओ, इन शब्दों को बोलते समय सबसे पहले कौन सी आवाज़ आई? सही पहचाना माँ की आवाज़, जैसे कि मोर, इसमें माँ की आवाज़ है, माचिस, मच्छर, माला, महल, मैना, मटर, मकड़ी, इन सब में जो पहली आवाज़ है वो माँ की आवाज़ है। ठीक है बच्चों, और इस कविता में भी जो जो अक्षर लाल रंग से लिखे हुए हैं वो माँ से शुरू हो रहे हैं, जैसे कि मन, माला, मेले, मीठी, मलाई, मिर्ची, मेले। इनमें सभी जो पहला अक्षर है वो माँ है। ठीक है, तीसरा है, चलिए अब माँ अक्षर की बनावट सीखते हैं और क्रेयॉन से माँ अक्षर पर ट्रेसिंग करते हैं। तो आपको यहाँ पे माँ अक्षर कैसे बनाना है ये तरीका बता रखा है। आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप इस तरीके से लाइन खींचकर माँ को बना लेंगे। कैसे बनाएंगे समझ में आया आपको? पहले यहाँ से लेकर आना है, इसको मिलाना है, फिर इसको मिलाना है और लास्ट में ऊपर वाली लाइन भी खींचनी है। ठीक है, अगला भी हम करेंगे, पहले ये लाइन, उसके बाद ये वाली लाइन, फिर ये वाली लाइन और ऊपर वाली लाइन। ठीक है, अगले भी माँ अक्षर को हम ऐसे ही बनाएंगे। आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये माँ के जो अक्षर हैं वो किस तरीके से बनाए जा रहे हैं। ठीक है, आ, ऐसे बनाने हैं आपको, ठीक है। तो इस तरीके से माँ बन जाएगा। तीसरा प्रश्न हल हो गया। चौथा प्रश्न है कि अब नीचे दिए गए मछली के चित्र में माँ अक्षर के गोलों में रंग भरिए। यानी हमें ढूंढना है कि यहाँ पे माँ कहाँ कहाँ लिखा है और उनमें कलर करना है। जैसे कि ये वाला है, इसमें आप कलर करेंगे, इसके अलावा यहाँ पे कलर करेंगे, इसमें कलर करेंगे। इस पूरे गोले को आप अच्छे से कलर करेंगे। मैं पूरा नहीं कर रही हूँ क्योंकि वरना फिर आपको नज़र नहीं आएगा कि माँ कहाँ लिखा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप कलर करेंगे और यहाँ पे कलर करेंगे। तो इन सभी गोलों में आप अच्छे से कलर कर देंगे। पांचवा प्रश्न है कि चलिए नीचे दिए गए चित्र में मकड़ी की मच्छर तक पहुंचने में मदद करें। देखो मकड़ी यहाँ पे है, मच्छर यहाँ पे है, ये कैसे पहुंचेगी मच्छर के पास? ये यहाँ से निकलेगी और ऐसे करते हुए पहुंच जाएगी मच्छर के पास, ठीक है। अब चलिए आपके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे सुझाव दे रखा है कि बच्चे को अक्षर माँ की आवाज़ की पहचान करवाने के लिए अक्षर माँ से शुरू होने वाली वस्तुओं के नाम का अभ्यास कराया जा सकता है। जैसे कि आप उन्हें बार बार बुलवा सकते हैं, मछली, मगरमच्छ, मशीन, मेंढक आदि। या आपके घर में भी जो वो चीज़ें जो माँ अक्षर से शुरू होती हैं उनके बारे में आप बच्चों को बता सकते हैं, उनका नाम बता सकते हैं और उनको बार बार वो नाम दोहराने के लिए कह सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी वर्कशीट एंड आई होप आपको ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.